Hey guys, this is Aditya Techy Buffoon और आज के टेक न्यूज़ में हम बात करेंगे redmibook 14। अगर आपको अफोर्डेबल एंड क्वालिटी स्किन्स लेनी हो तो फिर रिग गियर की वेबसाइट पे जाके आप ये स्किन्स चेकआउट कर सकते हैं एंड कोड टेकी टेन यूज़ करना, extra ten percent discount already affordable skins के लिए। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में। एंड अगर इन स्किन्स का रिव्यू देखना तो फिर टॉप राइट पे क्लिक कर सकते हो। और देखो, अगर आप कमेंट करने वाले हो कि ये माइक कौन सा है, वो पीसी कौन सा है, उसमें कौन से स्पेक्स हैं, मतलब प्रोसेसर, रैम कौन सा, हार्ड ड्राइव कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, या फिर हेडसेट या फिर इवन मॉनिटर कौन सा यूज़ करता हूँ, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में होगा। सारी लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में होगी, तो please make sure to check it out. तो एक्चुअली redmibook 14 and 15 दोनों लॉन्च हुए हैं चाइना में साइमल्टेनियसली, उसके साथ Redmi K40 भी निकला है, बट वो अलग वीडियो है। आज हम बात सिर्फ redmibook 14 की करेंगे। तो देखो, redmibook 14 पहले भी निकला हुआ है, ये एक सीरीज चलती हुई है। पहले Intel 10 जनरेशन के साथ आए थे, Ryzen 5 4500U वाला प्रोसेसर भी इसमें आ चुका है। अब सबसे पहले जो भी पूछने वाला है इंटेल या AMD, obviously AMD। अगर आपको अभी के लिए मार्केट में कोई बेस्ट AMD का सिस्टम चाहिए तो फिर ये HP NVX 360 top right पे क्लिक करना है। इसकी वीडियो देखने के लिए मैंने पूरी रिव्यू करके रखी है, स्पॉन्सर्ड नहीं है ये, सिर्फ मेरा बेस्ट पिक पूरे इस साल में जो मेरे हिसाब से बेस्ट लैपटॉप निकलेगा in terms of coding, productivity, वो सब चीज़ें। गेमिंग नहीं है, गेमिंग सेंट्रिक नहीं है। I mean just look at it, कितना पतला ही है। तो ये मेरे हिसाब से बेस्ट पिक है 2021 का, स्पॉन्सर्ड नहीं है। अगेन मैंने इस पर वीडियो करके रखी है, अगर आपको ये लेना तो फिर आप ये डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं redmibook pro 14 की। तो इसमें actually Intel 11 generation Tiger Lake CPU है। अब 11 जनरेशन में क्या अलग है 10 जनरेशन से, थोड़ी सी प्रोसेसिंग पावर बढ़ी है, नॉट एज बिग एज जो Ryzen 4000 सीरीज़ है या फिर 5000 सीरीज़ जो अब तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है, बट 4000 सीरीज़ से भी अच्छा नहीं है। बट इसकी जो ग्राफिकल परफॉर्मेंस है, जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है इसके, वो AMD से ज़्यादा अच्छे हैं। अब क्या आपको उसमें गेमिंग करनी चाहिए? नहीं, क्योंकि वो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है at the end of the day. And अगर आपको गेमिंग या फिर ग्राफिकल इंटेंसिव काम करना हो तो फिर अभी भी आपके लिए एक गेमिंग लैपटॉप ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि गेमिंग लैपटॉप में ज़्यादा अच्छे प्रोसेसर होते हैं। खाली फ़र्क इतना होता है कि गेमर्स को ज़्यादा ग्राफिकल परफॉर्मेंस चाहिए कंपेयर टू ग्राफिक डिज़ाइनर्स, वो सीधा 2 लाख 1.5 लाख के लैपटॉप ले लेते हैं। चार्जिंग की बात करें तो फिर 65 watt USB type C power adapter होगा। टाइप सी चार्जिंग बहुत ही जल्दी ये स्टैंडर्डाइज हो जाएगी, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है जो Redmi ने की है। 60 हर्ट्ज 2.5 के डिस्प्ले, अब 14 इंच में 2.5 के डिस्प्ले की ज़रूरत है नहीं, 1080p would be fine. मेरे हिसाब से 1080p होनी चाहिए क्योंकि वो ज़्यादा बैटरी खाएगा अगर आप 2K या 4K या 2.5K, मतलब ये 16:10 रेशियो का डिस्प्ले है इसलिए 2.5K। इसमें sixteen G B D D R four thirty two hundred megahertz की रैम होगी, प्रीटी स्टैंडर्ड आजकल के जो अल्ट्रा बुक्स होते हैं या फिर नॉर्मल जो नोटबुक्स होते हैं उसमें ऐसी ही रैम आती है। But sixteen G B is a good shout क्योंकि एट जी बी आजकल स्टैंडर्डाइज हो चुका है इंडिया में। मेरे हिसाब से सिक्सटीन जी बी ज़्यादा होना चाहिए विंडोज़ अकेले ही चार G B three point seven G B खा लेता है। अगर आप ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन करोगे तो फिर आपको दो जी बी तीन जी बी तक जा सकता है, लेकिन उसके लिए आपको बहुत ही हैवी ऑप्टिमाइजेशन करनी पड़ेगी। इसमें फिंगरप्रिंट होगी, सेवन ट्वेंटी पी का web cam, backlit keyboard, wireless connectivity option जैसे कि वाईफाई सिक्स। तो वाईफाई सिक्स एक बहुत ही अच्छा शाउट है, लेकिन मुझे लगता है वाईफाई सिक्स दो से तीन साल में ज़्यादा यूज़फुल आने नहीं वाला है। वाईफाई सिक्स सिर्फ ऐसे स्टेडियम से ऐसी चीज़ों के लिए बना है जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ वाईफाई यूज़ करें, तो अभी के लिए इतना यूज़ नहीं है, बट ये काइंड ऑफ फ्यूचर प्रूफिंग है। एक टाइप सी पोर्ट है जो एक बहुत ही अच्छा डील रहेगा। अगर आपको थंडरबोल्ट पोर्ट नहीं मालूम हो तो फिर थंडरबोल्ट पोर्ट से आप बहुत ही फास्ट डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप थंडरबोल्ट पोर्ट से एक थंडरबोल्ट एक्सटेंशन चीज़ें आती है जिसमें आप बेसिकली अपना फोर के मॉनिटर्स या फिर कोई टेन गीगाबाइट ईथरनेट केबल ये सब आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो थंडरबोल्ट पोर्ट इसमें टाइप सी के साथ होगा, मतलब टाइप सी कनेक्टर होता है थंडरबोल्ट का। तो ये एक बहुत ही बहुत ही अच्छी डील रहेगी। मेरे हिसाब से डिस्प्ले में इनको थोड़ा इंप्रूवमेंट करना चाहिए था, नाइन्टी हर्ट्ज़ या एटलीस्ट वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ जितना लाना चाहिए था। ये आजकल के फ़ोन्स में भी आ रहे हैं, बट लैपटॉप में सिक्सटी हर्ट्ज़ इट्स ओके. अगर आपने सिक्सटी हर्ट्ज़ फील किया है तो फिर आपके लिए नॉर्मल है, लेकिन अगर आपने वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ यूज़ किया हो तो फिर आपको मालूम होगा कितनी ही अच्छी डील होती है वो। बट इसका एटलीस्ट जो डिस्प्ले होगा उसमें eighty eight percent screen to body ratio होगा and even hundred percent S R G B colour gamut का कवरेज होगा। तो ये एक बहुत ही कलर करेक्ट स्क्रीन होने वाले है, व्यूइंग एंगल्स भी सब अच्छे रहेंगे, I P S L C D screen है इसलिए। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व गीगाबाइट्स की fast P C I E S S D storage होगी। अगर आपको मालूम नहीं हो तो फिर जो P C I E storage है it's not the same as N V M S S S D जो मैंने इस लैपटॉप में बताई। पी सी आई ई थोड़ी स्लोअर होती है बट आपका जो हार्ड ड्राइव होता है उससे फास्ट होती है। तो फिर विंडोज़ का जो यू आई है पूरा एकदम स्नैपीनेस लगनी चाहिए, जो भी आप एक्सेल शीट लोड करोगे वो थोड़ा फास्ट रिट्रीव होगा एंड ऑल। इसमें ऑलरेडी विंडोज़ टेन होम आएगा। अब देखो वापस अगर ए एम डी या फिर इंटेल, क्यों इंटेल ख़राब ऑफर है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ए एम डी में आपको सबसे पहले तो ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है क्योंकि वो फाइव नैनोमीटर का नोड इस साल यूज़ करने वाला है, अभी तक सेवन नैनोमीटर का नोड आ रहा है। बेसिकली जितना छोटा एक ट्रांजिस्टर होगा उतना वो ज़्यादा ट्रांजिस्टर्स फिट कर सकते हैं, उतनी प्रोसेसिंग पावर ज़्यादा ला सकते हैं। ये बाय द वे बहुत ही नर्डी टॉक होगी तो आप स्किप कर सकते हो थोड़ा आगे तक, बट बेसिकली मैं समझाने वाला हूँ कि क्यों ए एम डी ज़्यादा अच्छा है। अब क्योंकि इसकी प्रोसेसिंग पावर ज़्यादा है तो फिर इंटेल उसको कम्पीट करने के लिए प्रोसेसिंग पावर बढ़ाने के लिए ट्राई करता है, जिसके लिए वो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी खाता है, मतलब बेसिकली ओवरक्लॉक कर देता है वो अपने प्रोसेसर्स को, उसकी वजह से वो इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा खाता है जो बैटरी ज़्यादा खाएगा एंड हीट आउटपुट ज़्यादा करता है। तो काइंड ऑफ वो अपने फुट पे ही शूट कर रहे हैं एंड मुझे लगता है कि इंटेल इस साल अच्छी डील नहीं होगी। मैं डेफिनेटली ए एम डी का फ़ैन बॉय नहीं हूँ, मैं इस कंपटीशन का फ़ैन बॉय हूँ और मुझे लगता है इंटेल के जो एम्प्लॉयज़ हैं, इंटेल में one of the best engineers काम करता है, तो मुझे लगता है कि वो अपने इंजीनियर्स को फुल स्पीड पे काम पे लगाएंगे एंड एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट डिलीवर कर सकते हैं।
उसके लिए मे बी एक दो तीन साल रुकना पड़े, बट अभी के लिए ए एम डी किंग है इस मार्केट में, स्पेशली लैपटॉप्स में। अब देखो प्राइसेस की बात करें तो फिर ये 53,000 से चालू होता है। जो redmibook pro 14 है उसमें आपको sixteen G B RAM, five hundred and twelve gigabytes S S D मिल जाएगी, जो बहुत ही अच्छा ऑफर है। इवन ये वहाँ पे चाइना में डिस्काउंट में भी चलने वाला है fifty thousand four hundred rupees equivalence में। तो फिर मुझे लगता है कि ये one of the best deals रहेगी चाइना के लिए। एंड इंडिया में ये लॉन्च हो सकता है, बट क्योंकि उन्होंने देखा उनकी लैपटॉप की सेल्स ज़्यादा हुई नहीं, पार्टली ये भी रीज़न था कि उन्होंने इंटेल का प्रोसेसर यूज़ किया था जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। Tenth generation was one of the worst performing C P Us compare compare to A M D. तो फिर मुझे लगता है कि उनको एक ए एम डी का लैपटॉप निकालना चाहिए, बट उन्होंने इंटेल के साथ कुछ ज़्यादा ही डीप टाइज जोड़ लिए थे xiaomi इंडिया ने। तो मुझे लगता है कि रेडमी ए एम डी के साथ लैपटॉप शायद से बहुत लेट ला सकता है। ये जो मैंने 50,000 बोला वो आई फाइव के लिए होगा। अगर आपको आई सेवन चाहिए तो फिर 67,800, उसमें भी आपको same sixteen gigabytes of RAM and five one two gigabytes of storage. अब इसमें एक चीज़ है कि एनवीडिया का एम एक्स फोर फिफ्टी आएगा, जो एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड है, लेकिन उतना पावरफुल नहीं है। वो भी नॉर्मल कोई आपको गेमिंग एकदम लाइट गेमिंग करनी है ऐसा कुछ, बट मुझे लगता है कि अगर आप ग्राफिक्स कार्ड दे ही रहे हो तो फिर इंटेल के प्रोसेसर का कुछ मतलब नहीं है, क्योंकि इंटेल का 11 जनरेशन का मेन खासियत यही थी कि उसमें integrated graphics compare to A M D बहुत ही अच्छे हैं। बट अगर ग्राफिक्स कार्ड यूज़ नहीं कर रहे तो फिर मतलब ही नहीं है। अब ये तो बात हुई redmibook pro 14 की। मैं नेक्स्ट वीडियो लॉन्च करूंगा जिसमें redmibook pro 15 की बात करूंगा, so stay tuned for that video. And अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हो या फिर कोई भी कमेंट्स हो, आप डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड अगर ये वीडियो पसंद है तो फिर प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ऐसी tech news reviews, camera reviews और, और भी ऑसम रिव्यूज़ के लिए। और मेरे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर हैंडल्स दोनों डिस्क्रिप्शन में होंगे। And until the next one, good bye.